तो हम सभी क्या पढ़ रहे हैं क्लास नाइत का चैप्टर सैकिंड इस मैटर राउंड अस प्योर आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं और हमने क्या किया था वट इस सॉलूइशन और इस प्रोपरेटीज तो आज हम सस्पैंशन के बारे में पढ़ेंगे और सॉलूइशन और सस्पैंशन में क्या रिफ्रेंस होता है उसके बारे में भी पढ़ेंगे तो लोग स्टार्ट करते हैं कोशन नमर हमारा वट इस सस्प प्रिटेज क्या है है कि स्टार्ट करते हैं इसस्पैंशन इज ए हिट्रोजिनिस मिक्षर इन इच पार्टिकल स्पेड्ट थ्रू आउट दा मेडियम और डू नॉट डिज्वल इंटु मिक्षर यह नहीं होते हैं and do not dissolve in mixture और mixture में dissolve नहीं होते है तो इसका हम उधान लेते हैं if we take a glass of full of water हम क्या लेते हैं कि ग्लास लेते हैं किसी का आने का and mix mud in it और इसके अंदर रेत को मिलाते हैं it will form a heterogeneous mixture ये क्या बनाएगा है कि heterogeneous mixture बनाएगा इसके बारे में ओपर क्या कर रह rushing बात कर रही तक है ये क्या बनाएगा है ह हिट्रोजीनिस mixture येही क्या हो गाए कि suspension होगा it will form a heterogeneous mixture and particles second down at the bottom और कुछ सिमें बाद क्या होँगे जो raw particles होग यह यहां सब्सक्राइब ओलब कर लिए की आप Folies के है सिस्ट करें कि सब्सक्राइब कर लिए हूं छिए लूगा के मिडिया सिएथ इस प्रफा कुई है प्रस photo में मीडियम में इसके इंतर फैल जाएंगे तो हमने definition में पढ़ा है कि Particles spread throughout the medium तो यहाँ पर देखो तो Particles हम सारे मीडियम में फैल गए और दो नौट इसके इंतर इंटू Mixture और जो Mixture इसके इंतर गुलता नहीं रहे तो हमें दिखाई दे रहे हैं तो यहाँ पर और हम क्या देखेंगे कुछ समय बात हम क्या देखेंगे कि जो पार्टिकल्स हैं रेथ के वह नीचे वोटम में आजाएंगे शारे बार्टिकल्स ठीक है अगर इस टाइब का हमारे पास जो Mixture होगह में उसको क्या बोलेंगे suspension क्या बोलेंगे हम उसको suspension तो हमने कल किया था what is solution solution में क्या होता है हम water में salt या फिर शुकुर को mix करते हैं हम उसके गण देखते हैं उसमें न तो दिखाई देते हैं और इसमें क्या होगा suspension में इसमें सभी के सभी गण दिखाई देते हैं एक difference तो यह हो गया उसका solution का और suspension का अब हम आगे क्या पढ़ते हैं what is properties of suspension suspension is a heterogeneous mixture because they do not completely dissolved क्या है यह के heterogeneous mixture है क्यों क्योंकि इसके जो particles साब completely dissolved नहीं होती हमने उपर देखा ही है कि water में हम rays को mix करेंगे तो वो completely mixed नहीं होगा लेकिन solution में क्या होगा solution का एक homogenous mixture है उसमें क्या होता है हमने जो प्रिविस क्लास में टॉपप किये था उसमें जो साल ट्याफिर सुगर के particles है वो completely mixed हो जाते है water में होता होमोजीनिस इसमें mix नहीं होते तो यह क्या है heterogeneous mixture है property दुस्तरी कुन सी है the particles is larger than 100 mm in diameter जो particle का size है वो 100 mm होगा किसमें diameter में so they can be seen by naked eye तो हम उनको नंगी आँखों से देख सकते हैं या फिर हम कह सकते हैं कि हम उनको देखने के लिए हमें microscope के जरूरत नहीं पड़ती है लेकिन solution में क्या होगा अगर हमने शुगर या फिर salt में को mix कर दिया पाने में तो mix करने के बाद हम शुगर को नहीं देख सकते तो वो क्या था उसके particles क्यों देख सकते क्योंकि solution के particles बहुत small होते हैं हमने कल किया था कि उनके particles का जो size होता है वो 1 nm होता है diameter में the particles of a suspension do not pass through filter paper तो इसका क्या कह रहे हैं यह जो particles होते है suspension के या फिर जो rate के कंड है उनको particles बोद रहे है याँ पर यह जो water में हमने rate के कंड मिलाए है उपर अगर उनको filter paper से निकालेंगे मतलब इस filter के उपर आ जाएंगे वह पाणी पाणी नीचे चले जाएकर हम उचानने लग जाएं तो लेकिन सुलूशन में क्या था कि सुलूशन में अगर हम वाटर को इसका अंदर हमने शुगर को डिजॉलू करके उसको शनननी चया फिल्टर से निकालेंगे तो हम सुगर को बाहर नहीं निकाल सकते क्यों क्यों उसके अंदर ही गुल जाती है तो इसका क्या है एक अलग जी पार्टिक्ल्स ओफर् दिजोल्व नहीं होते हैं वाटर के अंदर अगर डिजोल्व होते तो तो यह फिल्टर पेपर के अंदर से पास कर जाते हैं अब क्या होगा अगर हमने किसी वाटर में रेत को या फिर सैंड को मिलाया है उसके अंदर से हम लाइट की बीम को निकाल लेंगे तो उसके अंदर से लाइट का बीम हज़ो पास कर जाएगा और पार्टिकल्स कर देंगे स्कैटर कर देंगे लाइट को लेकिन सोलूशन में क्या था लाइट का बीम था जो पास नहीं हो पा रहा था यह क्या है उसका अपोजिट है इसमें जो रेत के करन है जो पार्टिकल्स हैं वो क्या कर देंगे इसको बीम लाइट को स्कैटर कर देंगे या फिर फेला देंग या इस अनस्टेबल क्यों कहा है क्योंकि हर शम्मेक समान नहीं रहता है जो चीज हर शम्मेक समान रहती है स्टेबल लेकिन यह क्या है अनस्टेबल क्यों क्योंकि हमने कोभी वाटर लिया उसके इंदर हमने सैंड या फिर रेट को मिला दिया कुछ सहमे के बाद जो रेट है वह नीच्छे बोटम में आ जाया सरह सरह तो वो तो तो नहीं हुआ इसी कारण यह क्या है सुस्पइंशिन क्या है unstable है stable क्या होगा stable तो पिस तरह हम solution वाड़ा example ले रहे हैं कि किसी वाटर में हमने साल्ट को या फिर सुल को मिक्स कर दिया हम देखेंगे कि उस solution का हम किचनी तरभी रखें वो चेंज नहीं होगा जो साल्ट या सुल रहा वो नीचे नहीं बेटिगा क्यों क्यों कि उसके अंदर हो मिक्स कर चुका है लेकिन suspension में क्या होता है पार्टिकल्स डिजॉल नहीं हो पाते इसी कारण वो कुछ में बाद अगर मुसको एक जगह पर रखेंगे तो कुछ में बाद वो एक जगह पर राख नीचे बोटम में आके इकटा हो जाएंगे तो यही डिफरेंस था suspension और solution के बीच में ओके थैंक्यू क्लास